चलिए रुक करेंगे दो मिनिट में दस बड़ी ख़बरों का बारी बारिश की चितावनी चमोली और बागेश्वर को लेकर औरेंज अलट जारी अन्ने जिलो देश बारिश का येलो अलट जारी सभी लोगों को सतर्क रहने की अफित किदारनाथ में रेस्क्यू आपरेशन छटे दिन भी लगातार हुआ जारी दस हजार से जादा तीर थियात्रियों का किया गया रेस्क्यू पंड़ा पुरो ही तो कर रहे हैं शद्धालों की मदद हरिद्वार में तीन बाइकों की आपस में भीशन टक कर हाथ से में पांच लोगों की हुई मौत दो गंभी रूप से खायल सूदना मिलने पर मौके पर पहुची पुलिस से शुरू की जाश परतार हलद्वानी में नहर में मिला बच्चे का शव पांच दिन बाद SDRF और NDRF की टीम ने किया बराबाद SDRM हलद्वानी ने दी जानकारी मसूरी में शिराब की दुकान की लाइसंस का किया गया निरस्त SDRM ने की कारवाई दुकान को लेकर लगातार आ रही थी शिकायते बचकर आग पर पाया काबू रूर्की में भारते किसार मजदूर यूनियन का जूरदार प्रदर्शन उर्जा निगम के काराले पर दिया धरना किसानों ने उर्जा निगम लंडौरा SDR को सौपा गया पन मसूरी में हर्शोला से मनाया जाएगा सोतंतरता दिवस नाथ बच्चे करेंगे कारेक्रम में शिरकत SGM ने लीव विबिन विभागों के अधिकारियों की बैठर और चलिए बढ़ेंगे खबरों की और जहां मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने जनपद रुदुप्रया के आपदा से प्रभाविक शेत्रों का हवाई निरिक्षन किया इसके साथ मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने स्थानिये जन प्रतिनिधियों और उचादिकारियों के साथ बैठा कर अतिव रिष्टी से प्रभाविक शेत्रों में राहत और बचावकारियों की समिक्षा की जोरान आपदा से शतिग्रस हुए मारगो और पुलो को ठीक कराने के लिए निर्देश भी जारी करने के आदेश थी साथी जानकारी लेते हुए नजर आए जोरान मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि हमारी सरकार जल्द से जल्द के दारनाथ यात्रा मार को पहले की तरह संचाले करने के लिए तेजी से कारे कर रही है। लिए खिक्माया है, दो इस्तानों पर फुल भी और तमाम जो सरकारी संपक्तियां उसका भी नुकसान हुआ है, कटाओ बहुत हुआ है। गर्ण, धारमीक संगठनों के लोग, सामाजीक संगठनों के लोग, हमारे परदान गर्ण, पंचायत के प्रतनीदी, पंड़ा समाज के लोग, तीर्थ प्रोही, सब ने आगया कर इस मुश्किल समय में तेजी से इस अभ्यान में सभी को मदद करने का पाम किया है, बचाने का काम लगातार जारी है रेस्क्यू टीम ने मंगलवार को करीब स्थानिय लोगों को केदारनाथ से भीम बील NDRF और SDRF की देखरेक में रवाना किया साथी टीम जगल चट्टी में भी 161 लोगों को NDRF चिर्बासा लेकर पहुची है वहीं रेस्क्यू टीम ने सोमवार को केदारनाथ पैदल मार्ग में फसे 1400 से जादा लोगों को सुरक्ष स्थान पर पहुचाने का काम किया तोदर केदारनाथ आबदा को लेकर पूर्व मुख्य मंतरी हरी शिरावत ने गहरा दुख जताया है और बयान देते हुए कहा कि पीडितों को ज़ादा मुआवजे के लिए सीएम को आगे आना चाहिए और आगे आने उन्होंने क्या कुछ कहा ये सुनिये मातनपुर्शी के लिए गया था और बहुत दुखत हो है और उपर वाले ने बहुत सारे लोगों को बचा दिया पीडित परिवारूं की तो मदद हुई है लेकिन मकान तूटने का जो कंपनसेशन है वो कम है मैंने जिलाजिकारी से भी कहा है सेकिर्टी से भी कहा है और मौक अलगेगा भी चीमिनुस्तर से भी कहा हुँआ तो वहीं प्रदेश में मौनसून की स्तिती लगातार गहराई हुई है पहारों से लेकर मैदानी इलाकों तक भारी बारिश का असर दिख रहा है प्रदेश के चमूली और बागेश्वर जिले के कुछ इलाकों में भारी से भारी बारिश का ओरेंज अलट जारी किया गया है वहीं धहरादून, रुद्र प्रियाग, टिहरी, पौडी, पितोरागड, नैनिताल, चमपावत और उधम सिंग नगर जिले में कहीं कहीं तेज बारिश का येलो अलट भी जारी किया गया है यही मौसम विज्ञानिक ने बारिश की तितावनी जारी कर भूसकलन की आशंका को देखते हुए साफधानी बरतने की अपील भी की है तोदर कमिशनर कुमाव ने तीन पानी, मोटू हल्दू और गौर पाडव में एनेच और जल भराव वाले इलागों का निरिक्षन किया आम जनता की शिकायत थी कि एनेच के बनते की वज़ा से जल भराव हो रहा है और जल की निकासी कहीं जगाहों से नहीं हो पा रही है कुमाव कमिशनर ने सिचाई और एनेचेम के करमदादियों को ग्राउन रिपोर्ट मांगी और कहा कि ड्रेनेच प्लांट से चाई विभाग तयार करें जिससे पाने की निकासी कहीं दूर बाहर की जा सके बनाने की पासिबिलिटी यहां पर है तो हम पर संप्स बना के इस पानी को हम निकाल दें दूसरा हम यह देखेंगे कि उस पानी को जो जमा हो रहा है दूर कहीं निकाला जा सकता है नी इसके लिए एक सर्वे हम इरिगेशन से करवा देंगे और यहाँ पे एक छोटा सा ड्रेनेश प्लान्स भी बना देंगे तिक इवेंच्वली ये पानी कहीं पर निकले जिसमें सीम धामी ने सूचना विभाग के कहीं प्रभागों का निरिक्षन किया प्रत्रकारों के लिए ग्रूप इंशॉरेंस लागू करने के संबंध में उन्होंने विभाग को परिक्षन करने के निर्देश भी दिये हैं साथ ही उन्होंने सोचल मीडिया यानि फेस्बुक, यूट्यूब, ट्विटर, आधि को इन पैनल के लिए भी योजना बनाई जाने की बात कहीं जौरान मुख्यमंत्री ने कहीं और भी घुशनाई की सुसना विभाग के सरकार की जो जन कल्याण कारी नीतिया है जन उप्योगी नीतिया है और जन जन के कल्याण के लिए जो सरकार काम करती है उनके लाप के लिए, उनकी साहता के लिए, वो गाव माव तक पहुँचे, घर गर तक पहुँचे हैं, एक एक जल जल तक पहुँचे, इस निमित आज इसना विवाद की आज यहां पर समिख्या हुई है और बहुत सारे इंगों पर मिरने भी लिए गए हैं, आगे की करे उत पत्रकार हैं, उनके पत्रकारों की मानिता प्रदान करने की अलग से तेवस्ता बनाई जाएगी, और साथ में जो पत्रकार कल्यान कोस है, पत्रकार कल्यान कोस को पांच करोड़ से बढ़ा कर दस करोड़ किया जाएगा, इसका भी जो है, आज देने किया है, साथ ही, जो प दिखिए सुजना इवाग की बहुत विष्टरी समिक्षा मानि मंत्री विवारा की गई है। और उसमें दोनों पक्षों पर बात भी है। अधर्म्यारकल ल्याड के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। और विभागि के समँझ दिखते हैं और परिसानियां हैं। तो पुंदक्षित करेंगी भाही नाचावी जहां तक पतकार कल्यार रहे हैं तो वही भारत के पडोसी देश श्री लंका के बाद बांगलादेश में भी तक्ता पलट हो गया है इस बीच प्रधान मंत्री शेख हसीना ने पत से इस्तीफा दे दिया है शेख हसीना बांगलादेश छोड़ कर भारत पहुच गई है बांगलादेश में हुए घटना करम पर भारत की भी नजर है बांगलादेश में हुए तक्ता पलट पर राजनितिक दलो की प्रतिक्रियां सामने आ रही है वहीं कॉंग्रेस नेता हरीश रावत ने कहा ये बहुत दुर्भागे पून है कि हमारे पड़ोसी देश बांगलादीश में राजनितिक अस्थिर्ता है चुनी हुई सरकार ने इस्तीफा दे दिया है और क्या कुछ कहा ये सुनिए लश्चित तोर पर इसका असर पड़ेगा क्योंकि बंगलादीश आवामी लीक से खरसीना इन से हमारे बहुत घानिष्ट समंद थे और बंगलादीश भारत की भावना का पृतीख है और वहां यदि किसी तरीके की भी हिंसा होती है और इस तरीके की घटनाएं होती है तो वह हमारे चिंता का विश्य है हमारे पड़ोस में पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है या अफगालिस्तान में जो कुछ हो रहा है उसका परिणाम हमको बहुत ना बढ़ा है अब इसी तरीके के सितिया मालीप में सेलंका में पैदा हुई सेलंका में तो और चिंता जनक सिति पैदा हुई तो इन देशों में स्थिर्था भारत की पहली प्रात्मुकता है बंगलादेश में भी स्थिर्था हमारी पहली प्रात्मुकता है हम उमीद करते हैं कि जैसा सेना प्रमुक ने कहा है कि एक अंत्रिम सरकार गठित की जाए तोदर रुड़की की जबरेडा नगर पंचायत एक बार फिर चर्चाओं में है बता दे नगर पंचायत के पूर्व चेर्मेन और पूर्व राजमंत्री गौरफ चौधरी ने प्रधान मंत्री आवास योजना में बड़े पैमाने पर गढ़बर जाले का आरोप लगाया है साथी नगर पंचायत के एयो का घिराव किया उन्होंने आरोप लगाया कि प्रधान मंत्री आवास यूजना में आवास पात्र लोगों को ना देकर कुछ खास और बड़े लोगों को दिये जा रही हैं जिसे किसे भी बरदाश्ट नहीं किया जाएगा रुकरेंगे खबरों का जहां बीजेपी कारे करता 13 से 15 अगस तक हर घर तिरंगा अभियान चलाने चा रही हैं वहीं इसको लेकर कॉंग्रेस का खहना है कि आरेसेस ने कई सालों तक अपने मुख्याले में तिरंगा नहीं फैराया और बीजेपी घर घर जाकर तिरंगा फैरा रहे हैं कॉंग्रेस ने तो आज़ादी से लेकर आज तक अपने हर अभियान तिरंगे के संबान में ही चलाया है तो दर धहरादून के शीशम बारी कूडा प्लांट में कूडे के निस्तारन को दोगुना करने की तयारी में नगर निगम जुड़ गया है माना जा रहा है कि अगले महीने से शीशम बारा प्लांट की एक शमता को बड़ा दिया जाएगा जिसका नगर निगम ने ले आउट तयार कर दिया है इस बात को लेकर नगर आयुक्त गौरव कुमार ने कहा कि वर्तमान में दहरादून में कूडे के निस्तारंग शमता लगबग 450 तन है और शीशम बारा प्लांटीक शमता लगबग 200 तन है प्रती शिफ्ट है जिसे प्लांट की कैपेसिटी है वो 200 तन पर शिफ्ट की है तो हम अभी दो शिफ्ट में प्लांट का उपरेट करते हैं पूरे कोड़े को प्रोसेस करने के लिए इसमें मानियंजिटी के दौरा नर्देश दिये गए थे कि प्लांट की कैपेसिटी को इंक्रीज किया जाए लग चुका है उसका लियाउट फाइनल किया जा चुका है इस महाँ अन तक मशीन रिश्टॉलेशन होने की संभावन आ है चपेट में आई तीसरी बाइक पर सवार यूवक को भी चुटे आई हैं सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुची जहां उन्होंने शवों को कबजे मिलेकर पॉस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भी भरती करवा द हुई थी इस सूचना पर घायल गुर्जंट को पपो नरसिंग होम ले जाया गया था और अभिराज को विनमी सालल नरसिंग होम के लिए रेफर किया गया था गुर्जंट की मृत्य हो गई थी उस गटना में और बाद में अभिराज की बारे में भी मृत्य होने की सूचना और एक बच्ची जिसका नाम इसल है उनकी भी मृत्यों हो गई तो वहीं रोड़गी में आर्टीयों के अधिकारी किसानों के ट्रेक्टरों के चालान काट रहे हैं तो वहीं किसानों को बेवजह परिशान कर रहे हैं इसको लेकर रुड़गी के किसान यूनियन तोमर के निताओं ने आटियो का राले पर धरना दिया जहां किसान यूनियन तोमर की ओर से किसानों की सभी समस्याओं को लेकर आटियो मैडम को ग्या पन सौपा गया है जिसको लेकर आटियो मैडम दस दिनों का अश्वासन दिया जैसे सिंगल्टेरी कोई अपने घर के लिए किसान माल लेगा जा रहा है उसका 40-45 अजार का चलान सारा का सारव परसाजन जो पिलाल या आटी ओपिस में भश्ट हो रहा है बहुत उगई करी जा रही है यहां पर कोई सुनने के लिए किसी की बात तयार नहीं है तो दर उदम सिंग नगर में तहसील दिवस का आयूजन किया गया जिसकी अधिक्षिता SGM रविंदर सिंग बिष्ट ने की इस अफसर पर तहसील दार सहित कई विभागों के अधिकारी और करमचारी भी मौचूद रहे कई समस्याओं को लेकर दर्जनो फरियादियों ने अपनी समस्याओं रखी जिसमें अधिकांश समस्याओं का मौके पर निस्तारण किया गया है तथा 6 समस्याओं के निस्तारण हेतू समंदित अधिकारियों को जाच कर आवश्यक कारे करने के लिए निर्देश दिया गया है कि अधिकांश समस्याओं के लिए इसके लिए पर निस्तारण कर दिया है तो इसके इसके इस्तारण कर दिया है फिलाल वक्त एक ब्रेक का लेकिन ब्रेक के उस पार भी खबरों का सिलसला जनतार टीवी पर लगातार जारे नमस्कार